हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vigyan Chintan में। आज मैं जो क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की science की बुक से लिया गया है। चैप्टर नंबर है nine, ForceAndLawOfMotion. तो इसमें हमसे एक क्वेश्चन पूछा गया और इस क्वेश्चन को हम देखेंगे। ये क्वेश्चन थियोरेटिकल है, मतलब हमें आंसर लिखने हैं। तो आओ क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन में बोला है if action is always equal to the reaction, मतलब ये न्यूटन्स थर्ड लॉ के बारे में बात कर रहे हैं, जहां पर न्यूटन्स थर्ड लॉ का स्टेटमेंट होता है every action is equal and opposite reaction. तो यहाँ पे कह रहे हैं कि अगर हमेशा जो एक्शन होता है वो रिएक्शन के इक्वल होता है, तब explain how a horse can pull a cart. तो फिर बताओ कि एक घोड़ा जो होता है वो कार्ट को कैसे खींच सकता है। मान लो, आ, घोड़ा जो है वो आगे जा रहा है तो कार्ट को तो पीछे जाना चाहिए, तो फिर वो आगे कैसे जाती है। तो हम इसी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, आप बस वीडियो को अंत तक और ध्यान से देखिए। पहले मैं पढ़ देता हूँ आंसर क्या लिखना। देखो आंसर को दो पॉइंट में मैंने लिखा है, आप एक पॉइंट में भी लिख सकते हो। आंसर क्या है तो मैं आंसर पढ़ देता हूँ। When a horse pushes the ground in the backward direction, the ground exert a reaction force on horse and cart system which push them forward. दूसरा point, when the reaction force exceeds the force of friction between the wheels of cart and the ground, then the cart is pushed. मैं पहले पॉइंट को पहले एक्सप्लेन कर, जो घोड़ा होता है और जो कार्ट होता है वो एक दूसरे से जुड़ करके कार्ट सिस्टम बनाते हैं। ये दोनों का जो संपर्क होता है, जो कांटेक्ट होता है, वो ग्राउंड से होता है। किससे होता है? ग्राउंड से होता है। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि जब हॉर्स जो होता है वो ग्राउंड को पुश करता है पीछे की तरफ, मतलब हॉर्स आगे बढ़ना चाहता है तो वो ग्राउंड को पीछे पुश करता है। अब ग्राउंड तो इतना बड़ा है नहीं कि वो धकेल पाएगा, लेकिन कहने का सेंस ये है कि हॉर्स आगे बढ़ता है और ग्राउंड पीछे होता है। तो उस केस में क्या होता है कि ग्राउंड जो है एक फोर्स एग्जर्ट करता है, यानी कि धरती पर एक बल लगता है, फोर्स लगता है। और वो क्या होता है, कौन सा फोर्स होता है, वो रिएक्शन फोर्स होता है। यानी कि जो घोड़ा था हॉर्स, उसने एक्शन किया और उसके बदले में ग्राउंड पे एक रिएक्शन लगा। तो फोर्स लगने की वजह से, एक्शन लगने की वजह से जो हॉर्स था वो आगे बढ़ा और रिएक्शन होने की वजह से जो ग्राउंड था वो पीछे की तरफ गया। बैकवर्ड का मतलब होता है पीछे और फॉरवर्ड का मतलब होता है आगे। तो इस प्रकार से क्या होता है कि जो कार्ट सिस्टम होता है वो आगे बढ़ता है, ठीक है। फोर्स, अ, घोड़ा जो होता है हॉर्स, हॉर्स जो होता है वो एक्शन लगाता है, आगे बढ़ता है, और ग्राउंड पे रिएक्शन लगता है, ग्राउंड पीछे बढ़ता है। इस प्रकार से जो कार्ट सिस्टम है वो आगे बढ़ता है। लेकिन कब, अभी भी यहाँ पर एक बात बाकी है, वो क्या है, देखो घोड़ा और कार्ट, पूरे कार्ट सिस्टम पर एक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन एग्जर्ट होगा और फोर्स ऑफ फ्रिक्शन सभी ऑब्जेक्ट पे एग्जर्ट होता है। तो जब तक फोर्स ऑफ फ्रिक्शन ज़्यादा होगा तब तक तो कोई ऑब्जेक्ट मूव कर ही नहीं सकता। तो यहाँ पर ये जरूरी है ना कि फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जो हो वो कम हो जाए, है ना, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जो है वो कम हो जाए। तो देखो यहाँ पर दूसरा पॉइंट फोर्स ऑफ फ्रिक्शन के लिए है, when the reaction force exceeds the force of friction, यानी कि जो रिएक्शन फोर्स है ग्राउंड का वो जब ज़्यादा हो जाएगा फोर्स ऑफ फ्रिक्शन से, तभी क्या होगा, between the wheel of the cart and the ground then the cart is pushed. तो जब रिएक्शन फोर्स ग्राउंड का ग्राउंड और कार्ट के बीच में ज़्यादा हो जाएगा, किससे, फोर्स ऑफ फ्रिक्शन से, तभी कार्ट आगे मूव करेगी। आ, ये दो पॉइंट थे जो इस क्वेश्चन में हमसे पूछे गए थे। तो आप इनको अपने लैंग्वेज में भी लिख सकते हो। मेनली आपको मतलब ये समझना है कि जो हॉर्स होता है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक्शन करता है, बदले में जो ग्राउंड होता है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन करती है, जिसकी वजह से कार्ट सिस्टम फॉरवर्ड डायरेक्शन में पुश होता है। फिर दूसरा पॉइंट ये है कि अगर सॉरी जब फोर्स ऑफ फ्रिक्शन जो होगा वो कम हो जाए और रिएक्शन ग्राउंड का ज़्यादा हो जाएगा, तब जो कार्ट सिस्टम है वो मूव करेगी आगे। तो उम्मीद करता हूँ कि इस आंसर से आपको कुछ सीखने को मिला है। अगर ये आंसर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।